नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel R K Yojana पर। pm kisan sammannidhi yojana का लाभ ले रहे सभी किसानों के लिए एक बड़ी खुशखबरी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा 8 करोड़ से अधिक pm kisan लाभार्थियों को 13वीं किस्त के 2000 रुपये दिए जा चुके हैं। ये जो 2000 रुपये की किस्त है, 13वीं किस्त लाभार्थियों बैंक खाते में ट्रांसफ़र की जा चुकी है। इसका हम आपको एक प्रूफ भी दिखाने जा रहे हैं, आप स्वयं ही देख लीजिएगा। वीडियो की शुरुआत करने से पहले हमारा आपसे निवेदन है, यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। साथ ही दोस्तों बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो हमारी वीडियो का नोटिफिकेशन है वह सबसे पहले आपको प्राप्त हो और आप सबसे पहले ही उसका लाभ उठा सके। चलिए दोस्तों वीडियो की शुरुआत कर लेते हैं और आपको लाइव प्रूफ के साथ ये सभी जानकारी दे देते हैं। भारत के कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर के हम आपको ट्विटर हैंडल पर लेकर आ चुके हैं। यहाँ पर हम स्क्रॉल डाउन करते हैं तो यहाँ पर आप ये देखिएगा, यहाँ पर लिखा है प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि pm kisan, किसानों को pm kisan की 13वीं किस्त का हस्तांतरण। यहाँ पर देखिए सम्मान निधि राशि किसानों की संख्या इतनी है और यहाँ पर आज जारी की जा रही है सम्मान निधि, यानी कि सम्मान निधि जो राशि है यहाँ पर इत, यानी कि इतना सरकार का पैसा खर्च हुआ है और इतने किसानों को यहाँ पर दिया गया है। यह 27/2/2023 में, यानी कि 27 फरवरी 2023 में 13वीं किस्त के 2000 रुपये किसानों के बैंक खाते में ट्रांसफर कर दिए गए हैं। यहाँ पर आपने एक प्रूफ देखा। अब यहाँ पर देखिए ट्वीट किया गया है कृषि मंत्री का, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी द्वारा कर्नाटक के बेलगावी गांव में किसान सम्मान निधि की 13वीं किस्त के रूप में देश के 8 करोड़ से अधिक लाभार्थी किसानों के बैंक खाते में 16,800 करोड़ रुपए से अधिक राशि जारी कर दी गई है, ट्रांसफर कर दी गई है। लाभ किसानों को मिल चुका है। अब यहाँ पर इतना आपने देखा, ये समझा। आपको यहाँ पर एक लाइव जानकारी दी जा रही है ट्विटर हैंडल के माध्यम से, जो कि एक कृषि मंत्री यहाँ पर है नरेंद्र सिंह तोमर, उनके ट्विटर हैंडल से ये सभी आपको लाइव जानकारी दी जा रही है।
यहाँ जो मेरे रायतू बंधु है ना, वो अपना मोबाइल देखेंगे तो मैसेज आ गया होगा। दुनिया के लोगों को भी अजूबा होता है। और इतनी बड़ी रकम 16,000 करोड़ रुपया पल भर में, और कोई बिचौलिया नहीं, कोई कटकी कंपनी नहीं, कोई करप्शन नहीं, सीधा सीधा किसान के खाते में। अगर कांग्रेस के राज होता तो भेजते हैं 15 पैसा पहुंचता है।
अगर आज उन्होंने सोलह हजार करोड़ का सोचा होता।
मुझे कहते हुए प्रसन्नता है कि पिछले दिनों हमारे कृषि उत्पादों का निर्यात चार लाख करोड़ के आसपास हुआ, जो अब तक का सबसे अधिक है। यह जो परिणाम आज हमें दिखाई दे रहा है कृषि के क्षेत्र में कि हम खाद्यान्न के मामले में आत्मनिर्भर है और कृषि उत्पादों में ना तो पह, या तो पहले नंबर पर है या दुनिया में दूसरे नंबर पर खड़े हैं। यह सब माननीय मोदी जी की नीतियों के परिणाम स्वरूप आज संभव हो रहा है।
देखिए दोस्तों, भारत के कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर जी द्वारा यहाँ पर ट्वीट किया गया है। यहाँ पर आप ये देख रहे हैं, यहाँ पर लिखा है होली से पहले किसानों को सौगात दी गई है। यहाँ पर उसके बाद लिखा है पीएम मोदी जारी की किसान सम्मान निधि की तेरहवीं किस्त। यहाँ पर आप इसके बाद ये देख सकते हैं प्रधानमंत्री मोदी जी सोमवार को pm kisan योजना तेरहवीं किस्त जारी कर दी है। इसके तहत देश भर के आठ करोड़ से अधिक किसानों को अकाउंट में सोलह हज़ार आठ सौ करोड़ रुपए ट्रांसफ़र किए गए हैं। पीएम मोदी ने कर्नाटक के बेलगावी में आयोजित एक समारोह में pm kisan samman nidhi की तेरहवीं किस्त जारी की है। किसानों के इसका लंबे समय से इंतज़ार कर रहे थे। होली के पहले ही इस किस्त के जारी होने के किसानों को त्यौहार के मौके पर शानदार गिफ्ट मिला है। आपको बता दें कि pm kisan samman nidhi yojana के तहत ग्यारहवीं और बारहवीं किस्त पिछले साल मई और अक्टूबर में की गई थी। pm kisan samman nidhi pm kisan samman nidhi के तहत किसानों को हर साल छः हज़ार रुपये दिए जाते हैं। इसमें किसानों को साल भर में तीन किस्त में यानी कि चार महीने में राशि मुहैया कराई जाती है। हर किस्त यहाँ पर देखिए दोस्तों, जो हर किस्त दी जाती है किसानों को, यहाँ पर इसमें लिखा हुआ है कि दो हज़ार रुपये दिए जाते हैं हर एक किस्त में। तेरहवीं किस्त जारी करते समय पीएम मोदी के साथ केंद्रीय कृषि और किसान कल्याण मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर और मंत्रालय के सचिव श्री मनोज आहूजा भी मौजूद रहे थे। छोटे किसान बीजेपी सरकार की प्राथमिकता। कर्नाटक के बेलगावी में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि की तेरहवीं किस्त जारी करने के बाद कहा कि आज का यानी कि आज का बदलता हुआ भारत हर वंचित को वरीयता देते हुए एक के बाद एक विकास में काम कर रहा है। हमारे देश में दर्शकों तथा छोटे किसानों को नज़रअंदाज किया गया। अब यही छोटे किसान सरकार की प्राथमिकता है। इन छोटे किसानों के खाते में अब तक दो दशमलव पाँच लाख करोड़ रुपए जमा किए जा चुके हैं। कृषि कृषि में सार्थक बदलाव की तरफ से बढ़ रहा है देश में। पीएम यानी कि पीएम मोदी ने कहा कि साल 2014 के बाद से देश लगातार कृषि एक सार्थक बदलाव की तरफ से बढ़ रहा है। तो दोस्तों यहाँ पर हमने ये एक आपको ट्वीट भी दिखा दिया, यहाँ पर इनका पोस्ट किया गया है जो कृषि मंत्री है नरेंद्र सिंह तोमर, तो यहाँ पर उनके द्वारा ये पोस्ट किया गया है। तो हमने यहाँ पर आपको एक प्रूफ भी दिखा दिया है कि तेरहवीं किस्त के दो हज़ार रुपये भारत के उन एक किसान को मिला है जिन्होंने अपना रजिस्ट्रेशन कराया हुआ था और जिनका ई के वाई सी पूरा था, ई के वाई सी पूरा था, लैंड सीडिंग का कार्य पूरा था और उनके बैंक अकाउंट में आधार लिंक जमा था और वे योग्यता थे। ऐसे सभी किसानों को यहाँ पर ये लाभ दिया गया है। अब जिनका ई के वाई सी पूरा नहीं है उनको लाभ नहीं मिल पाया है, जिनका अकाउंट में आधार लिंक नहीं था उनको भी ये लाभ नहीं मिल पाया है और जो योग्यता नहीं थे तो उनको भी ये लाभ नहीं मिल पाया है। जिनका लैंड सीडिंग पूरा था उनको भी ये लाभ नहीं मिल पाया था, जिनका पूरा नहीं था, जिनका पूरा था उनको लाभ दिया जा चुका है। आज की जानकारी में बस इतना ही। यदि आपको हमारी दी हुई जानकारी पसंद आई तो वीडियो को जरूर लाइक कर दीजिएगा। आपके एक लाइक से हमें बहुत ज़्यादा मोटिवेट मिलता है। और यदि जानकारी को लेकर आपके मन में कोई सवाल है, डाउट है, पूछना चाहते हैं, नीचे कमेंट बॉक्स में जाकर पूछ सकते हैं। सभी सवालों का जवाब आपको दे दिया जाएगा। लास्ट में निवेदन यही करेंगे, चैनल को सब्सक्राइब और साथ ही बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें। अब हम आपसे मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक और नई जानकारी के साथ। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।